दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम संजय मग्गू है और मौजूद है Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। हरियाणा की एक खाली हुई राज्यसभा सीट इस समय पूरे महाभारत के अंदर गुजर रही है, यानी कि उसको लेकर के पूरी महाभारत है। राज्यसभा सीट के चुनाव के लिए अभी तक चुनाव का कार्यक्रम तो घोषित नहीं हुआ, लेकिन भारतीय जनता पार्टी से कौन चेहरा हो सकता है इसे भी लेकर के जहां चर्चा और मंथन है, तो फिर विपक्ष भले ही चाहे वो congress और जननायक जनता पार्टी जिनके 28 और 10 विधायक हैं, वो दोनों भले ही खामोश हैं, लेकिन नवीन जयहिंद ने अपना खूंटा गाड़ दिया है। नवीन जयहिंद ने आज भी खूंटा गाड़ा और ऐलान किया कि मैं तो मैदान में हूं, प्रेस कॉन्फ्रेंस करके और लाइव आकर के कहा। इस राज्यसभा के चुनाव को लेकर हरियाणा की राजनीति में भी खूब कौतूहल है और मैं आपसे चर्चा में हूं कि भारतीय जनता पार्टी, जिसके लिए माना जा सकता है कि ये राज्यसभा की सीट भी BJP के खाते में जाएगी, ये राज्यसभा की सीट जो congress के सांसद बने दीपेंद्र हुड्डा, लोकसभा सदस्य बने दीपेंद्र हुड्डा के राज्यसभा से इस्तीफे से खाली हुई, ये सीट अब congress के हाथ तो आने वाली नहीं और इसलिए इस पर भारतीय जनता पार्टी का चेहरा कौन होगा, नजरें उस पर ज़्यादा हैं, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के पास अंकों का गणित पूरा है। इसके साथ साथ देखें तो BJP के पास दूसरी पार्टियों के विधायक भी हैं जो अगर चुनाव की नौबत आती है तो फिर वो BJP की फेवर में वोट करेंगे। तो भारतीय जनता पार्टी का चेहरा कौन हो? अभी दोस्तों दो दिन पहले ही भारतीय जनता पार्टी ने हरियाणा के लिए अपने प्रदेश अध्यक्ष का चयन कर दिया, नियुक्ति कर दी, ऐलान कर दिया और मोहनलाल बड़ौली हो गए हरियाणा भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष। सोनीपत से अभी हाल ही में लोकसभा का चुनाव हार गए थे और वैसे वो राई के विधायक हैं और इसके साथ साथ उनकी संगठन में गजब की पकड़ है, महामंत्री रहे हैं भारतीय जनता पार्टी के लगातार दो बार। अगर इसे माने तो जो मोहनलाल बड़ौली को बनाया गया BJP का प्रदेश अध्यक्ष, तो ये भारतीय जनता पार्टी की सोशल इंजीनियरिंग का एक नमूना है। भारतीय जनता पार्टी अपनी सोशल इंजीनियरिंग बड़े अच्छे से साध रही है और उसके अंदर उसका जो प्रमुख ध्यान है वो गैर जाट मतदाताओं को साधने की तरफ है और ये उसी तरफ बढ़ा हुआ एक कदम था। इससे पहले भारतीय जनता पार्टी के जो प्रदेश प्रभारी बने धर्मेंद्र प्रधान, प्रदेश ये चुनाव प्रभारी हैं, प्रदेश प्रभारी बनाए गए सतीश पूनिया, सतीश पूनिया जाट समाज से, धर्मेंद्र प्रधान उड़ीसा से आते हैं, ब्राह्मण समाज से हैं वैसे। विप्लव कुमार देव वो त्रिपुरा से आते हैं, हरियाणा के चुनाव सह प्रभारी, और हरियाणा भाजपा के सह प्रभारी सुरेंद्र नागर गुजर समाज से हैं, नोएडा से आते हैं, यूपी से।
यानी कि इस तमाम समाजों को साधने की जो भारतीय जनता पार्टी की कवायद है, अब इसी लिहाज से देखा जा रहा है कि अगला चेहरा कौन होगा राज्यसभा के लिए। जो राजनीतिक चर्चाएं हैं वो तो ऐसी हैं कि किसी महिला के सिर पर ताज सज सकता है, किसी महिला को बनाया जा सकता है चेहरा भारतीय जनता पार्टी की तरफ से। हालांकि मैंने एक बार आपसे कहा था कि कुलदीप बिश्नोई भी हो सकते हैं, लेकिन राजनीतिक हवाएं कुछ ऐसी हैं क्योंकि कुलदीप बिश्नोई के फेवर में कई चीज़ें इस समय जा नहीं रही और इसको देख करके लगता है कि शायद कुलदीप बिश्नोई का नंबर ना लगे। और जो मैं आपको बताने जा रहा हूं कि तीन नेत्रियों की तरफ, उनमें से एक, दो दलित नेत्रियां और एक जाट नेत्री, इन पर निगाहें हैं। और अगर मैं तीनों के बारे में आपसे कहूं तो तीनों के साथ में क्योंकि समीकरण भी फिट बैठता है, तो मैं आपको बताऊं कि किन चेहरों पर नजर जा सकती है। जो तीन नाम मैं आपको बताने जा रहा हूं उनमें से पहला नाम है सुनीता दुग्गल, सिरसा की पूर्व सांसद। उनमें दूसरा नाम है बंतो कटारिया, अंबाला के पूर्व सांसद दिवंगत स्वर्गीय रतनलाल कटारिया की धर्मपत्नी और अभी हाल ही में अंबाला से लोकसभा का चुनाव लड़कर चुनाव में हार गई। और तीसरा नाम है अभी हाल ही में लगभग एक महीना पहले यानी कि 20-22 दिन पहले congress छोड़कर भारतीय जनता पार्टी में आई किरण चौधरी, चौधरी बंसीलाल की पुत्रवधू। और इन तीनों नामों के बारे में आपसे विस्तृत चर्चा करता चलूं और मैं आपको साथ साथ ये भी बता दूं कि राजनीतिक हवाएं कुछ ऐसा संदेश दे रही हैं कि जिस नाम पर मोहर लग सकती है वो बंतो कटारिया या सुनीता दुग्गल का नाम प्राथमिकता पे होगा और किरण चौधरी का नंबर तीसरे पर आएगा। भारतीय जनता पार्टी में मैंने आपसे पहले ही कहा कि क्योंकि चुनाव विधानसभा का नजदीक है, लोकसभा चुनाव में BJP का प्रदर्शन वो हो नहीं पाया जिसकी उम्मीद थी, जिसका भारतीय जनता पार्टी सोचती थी। हालांकि राजनीतिक पंडितों की निगाह में तो BJP का प्रदर्शन बहुत अच्छा हुआ, क्योंकि राजनीतिक पंडितों का तो अनुमान था कि भारतीय जनता पार्टी को कितना भी नुकसान हो सकता है, लेकिन अपनी मैनेजमेंट से भारतीय जनता पार्टी ने इस नुकसान को पांच तक सीमित कर लिया। यानी कि हरियाणा की जो 10 लोकसभा सीटें हैं, 10 जो सांसद बने उनमें से 5 भारतीय जनता पार्टी के जीत गए, यानी कि भाजपा ने 5 बचा लिए और congress के 5 जीत गए, congress ने 5 कमा लिए। बात मैं आपसे BJP की कर रहा हूं, राज्यसभा सीट को लेकर कर रहा हूं। अब बात आती है कि अभी तक हरियाणा के अंदर जो 5 राज्यसभा के सदस्य बनते हैं, जिनमें से 4 अभी तक भारतीय जनता पार्टी के पहले से हैं, पांचवें congress के थे दीपेंद्र हुड्डा, उनके इस्तीफे के बाद यह सीट खाली हो गई। जो 4 भारतीय जनता पार्टी के राज्यसभा सदस्य पहले से हैं उनमें से एक तो अभी हाल ही में बने थे सुभाष बराला। सुभाष बराला जाट समाज से आते हैं, भारतीय जनता पार्टी के पूर्व में प्रदेश अध्यक्ष रहे हैं। दूसरे सांसद यहां पर हैं कार्तिकेय शर्मा, इंडिपेंडेंट लड़ते हुए चुनाव जीते, BJP का समर्थन था, भारतीय जनता पार्टी के साथ हैं पूरी तरह से। पंडित विनोद शर्मा जो केंद्र सरकार के और प्रदेश सरकार के वजीर रहे हैं, उनके बेटे हैं।
मीडिया संस्थान चलाते हैं अपना, ब्राह्मण समाज से हैं। तीसरे जो बने, तीसरे हैं जो सांसद बने, वो है कृष्ण पंवार। और कृष्ण पवार आते हैं दलित समाज से, कई बार विधायक रहे हैं, इंडियन नेशनल लोकदल में चौधरी देवीलाल परिवार के नज़दीकी हुआ करते थे। 2019 के चुनाव से पहले आ गए थे वो भारतीय जनता पार्टी में, मंत्री रहे सरकार के अंदर, मनोहर लाल के बहुत नज़दीक हैं, राज्यसभा के मेंबर हैं। और जो चौथे राज्यसभा के सदस्य हैं वो हैं बैकवर्ड समाज से, ओबीसी से। तो यानी कि मान लें एक बीसी समाज से, एक एससी समाज से, एक ब्राह्मण और एक जाट, ये पहले से हैं। अगर अब बात आ जाती है तो भारतीय जनता पार्टी को इन लोकसभा चुनाव में हरियाणा के अंदर जाट मतदाताओं का और जाटव दलित मतदाताओं का काफी झटका लगा। ऐसा झटका लगा कि भारतीय जनता पार्टी का ये वोट बैंक, खासकर जो जाट मतदाता तो पहले ही खिसका हुआ था, लेकिन दलित मतदाता भी खिसक गया। और उन दलित मतदाताओं को साधने के लिए BJP की पूरी कोशिश है कि कैसे उनको साधा जाए। और जो मैंने आपको नाम बताई, सुनीता दुग्गल सिरसा से सांसद थी, 2019 में वो सांसद बनी और 2024 तक वो सांसद रहीं। इससे पहले 2014 में उनको विधानसभा का टिकट मिला था BJP से, वो चुनाव तब हार गई थी। अब चर्चाएं ये हैं कि सुनीता दुग्गल वो सेवानिवृत्त आईआरएस अधिकारी हैं और सुनीता दुग्गल का क्योंकि कहीं ना कहीं मन रुंध गया था जब उनकी टिकट कट गई थी, और वैसे उनको अमित शाह और नरेंद्र मोदी की कोर टीम में नज़दीक वो शामिल भी रही हैं। हालांकि मुख्यमंत्री जो निवर्तमान मुख्यमंत्री हैं मनोहर लाल खट्टर, उनसे तो उनकी जो बताया जाता है कुछ ना कुछ गड़बड़ थी, लेकिन इस सब के बावजूद वो BJP हाईकमान के नज़दीक तो हैं। और चर्चा ये है कि उनको जो टिकट काटा गया और उसके बाद टिकट काटने के बाद भी उनकी कोई ऐसी बात नहीं आई कि उन्होंने बगावत वगैरह की हो या ऐसा कुछ हुआ हो। तो एक तो नंबर लग सकता है सुनीता दुग्गल का। दूसरा मैंने आपको नाम दिया बंतो कटारिया का। बंतो कटारिया प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की गुड बुक्स में है। रतनलाल कटारिया जी की धर्मपत्नी है। रतनलाल कटारिया भारतीय जनता पार्टी के कोर लीडर रहे हैं, जो कोर ग्रुप के लीडर हुआ करते थे, BJP के प्रदेश अध्यक्ष भी रहे और दो बार वो सांसद भी रहे, मोदी की कैबिनेट में वजीर भी रहे। बंतो कटारिया के चुनाव में रैली करने के लिए नरेंद्र मोदी आए थे और सबसे पहली रैली बंतो कटारिया के समर्थन में ही हुई थी। बंतो कटारिया उम्र के उस दौर में भी हैं कि जहां पर उनको विशेष सम्मान से नवाजा जा सकता है। तो आप मान करके चलें कि दूसरा नाम इसके अंदर बंतो कटारिया का भी हो सकता है। आप इनमें पहला और दूसरा कोई भी मान सकते हैं। बंतो कटारिया पहले पर भी आ सकती हैं और दुग्गल भी पहले पर आ सकती हैं। हालांकि बंतो कटारिया के लिए मनोहर लाल भी और ऊपर भी उनका जुगाड़ ठीक ठाक है, तो उनका नंबर भी लग सकता है। और तीसरा मैंने आपसे नाम कहा किरण चौधरी का। किरण चौधरी अभी हाल ही में विधान विधायक हैं, तो शाम से आजकल भी अभी रिजाइन हुआ नहीं उनका। congress के अंदर उनका पूरा बढ़िया कद था, लेकिन हुड्डा साहब से उनकी बनती नहीं थी और वो congress में मुख्यमंत्री पद की दावेदार थी।
congress छोड़ करके वो भारतीय जनता पार्टी में आ गई। चौधरी बंसीलाल की राजनीतिक विरासत समझी जाती है और उनके साथ उनकी बेटी श्रुति चौधरी भी आ गई। चर्चाएं पहले भी थी कि किरण चौधरी को भी लिया जा सकता है, किरण चौधरी को भी टिकट दिया जा सकता है, लेकिन क्योंकि किरण चौधरी भी अभी हाल ही में congress से आई हैं और उससे पहले कुलदीप बिश्नोई congress से आए थे, कुलदीप बिश्नोई को भी अभी वो नहीं मिला जिसकी उनको इच्छा थी, जिस सोच के साथ वो आए थे। और किरण चौधरी भी इसी उम्मीद के साथ आई है कि BJP को उनको पता नहीं BJP से बड़ा क्या मिलेगा। लेकिन अब बड़ी बात यह आ जाती है कि सबको दबाने के लिए हो सकता है भारतीय जनता पार्टी अपने किसी पुराने नेता पर ही और किसी दलित नेता पर यह कार्ड खेल दे, क्योंकि किरण चौधरी को आगे विधानसभा का चुनाव भी लड़ाया जाना है, तो शाम से ही वो कैंडिडेट हो सकती हैं भारतीय जनता पार्टी से। और इसके अलावा किरण चौधरी को अगर राज्यसभा लिया जाए तो फिर ये बात आएगी कि क्या श्रुति को टिकट दिया जाएगा विधानसभा का, और या फिर जो BJP में है कि एक परिवार से एक ही, तो फिर किसको एडजस्ट किया जाए, ये सारी बातें हैं। इसको लेकर के राजनीतिक सूत्र ये कहते हैं कि किसी दलित नेत्री का नंबर लग सकता है राज्यसभा सदस्य के लिए, और उसमें बंतो कटारिया और सुनीता दुग्गल ये दोनों नाम प्रमुखता से लिए जा रहे हैं। वैसे आपको क्या लगता है कि इस राज्यसभा सीट पर भारतीय जनता पार्टी कौन सी सोशल इंजीनियरिंग चलाएगी? आपको क्या लगता है कि राज्यसभा की सीट से आने वाले विधानसभा चुनाव का भी कोई तालमेल रहेगा? और आपको क्या लगता है कि इस कदम से BJP को क्या राज्यसभा चुनाव में कोई फायदा मिल सकता है? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहे हमारे साथ, देखते रहे Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Desh Rojana का यूट्यूब चैनल। सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही Desh Rojana की खबरें सबसे पहले देखने के लिए प्रेस कीजिए बेल आइकन।